तो गाइज आज की वीडियो से हम लोग अपने Arduino Programming सीरीज़ को कंटिन्यू करने वाले हैं। और गाइज आज की वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि हम लोग Arduino Programming में Array का क्यों यूज़ करते हैं। गाइज इस वीडियो में मैं Array को पूरा नहीं पढ़ाने वाला हूँ, मैं सिर्फ इतना पढ़ाने वाला हूँ जितना कि आप लोगों को Arduino Programming में आप लोगों को ज़रूरत हो। तो गाइज चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। गाइज सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि Array का हम लोग यूज़ क्यों करें और कैसे करेंगे हम लोग Array का यूज़, इसको हम लोग बाद में देखेंगे। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि Array का यूज़ हम लोग क्यों करें, किस लिए हम लोगों को Array बनाने की ज़रूरत होती है। तो गाइज इस बात को समझाने के लिए मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। मान लीजिए कि हम लोगों को कोई ऐसा program बनाना है जिसमें कि हम लोगों को बहुत सारे वेरिएबल बनाने की ज़रूरत होती है। अब एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि आप लोगों को एक Arduino program लिखना है जिसमें कि 10 वेरिएबल आप लोगों को बनाना है। तो 10 वेरिएबल बनाने के लिए आप लोग क्या करेंगे, आप लोग सिंपली सा आप लोग वन बाई वन उस वेरिएबल को लिखेंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने 10 वेरिएबल को बना लिया है, L E D one, L E D two, L E D three, same data type से मैंने वेरिएबल बनाया है और उसमें मैंने वैल्यू को असाइन कर दिया है, जिसमें एल ई डी वन में मैंने असाइन किया है टू, एल ई डी टू में मैंने एल ई डी टू में मैंने असाइन कर दिया है थ्री। इसी तरीके से मैंने सारे वेरिएबल में कुछ ना कुछ वैल्यू को असाइन कर दिया है। लेकिन इसमें आप लोगों को दिखता होगा कि इसका सारे का डेटा टाइप सेम है, यानी कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इंटीजर डेटा टाइप का मैंने एक वेरिएबल बनाया है जिसमें वैल्यू को असाइन कर दिया, स्टोर कर दिया। अब गाइस इसमें होगा क्या कि हम लोग अपने program में ज़्यादा से ज़्यादा वेरिएबल बनाएंगे तो हम लोगों का program जो है थोड़ा सा लेंदी दिखेगा और हम लोगों को कुछ समझ में नहीं आएगा और बहुत ही ज़्यादा लंबा वेरिएबल बन जाएगा। इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हम लोग Array का यूज़ करते हैं। अब गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों ने 10 वेरिएबल बना लिया है, इससे ज़्यादा भी यूज़ हो सकता है हम लोगों के program में। मैंने यहाँ पर एक एग्जाम्पल के लिए आप लोगों को यहाँ पर 10 वेरिएबल को बनाकर दिखाया है। अब गाइस चलिए हम लोग इसी वेरिएबल को हम लोग Array में कैसे बनाते हैं इसको समझते हैं। अब गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने स्क्रीन पर दूसरे वाले कोड को कॉपी कर लिया है। इसमें आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मैंने एक Array बनाया। अभी यहाँ पर आप लोगों ने देखा कि मैंने एक program में 10 वेरिएबल को बनाया जिसमें 10 वेरिएबल को अलग-अलग मैंने नाम दिया है और अलग-अलग मैंने वैल्यू को स्टोर किया है। लेकिन जब मैं कोई सा भी Array बनाता हूँ तो उसमें मैं सेम डेटा टाइप के वैल्यू को एक ही Array में स्टोर कर सकता हूँ। अब ये कैसे काम करता है इसको हम लोग चलिए और डीपली समझते हैं। सबसे पहले हम लोग चलिए समझते हैं कि Array को हम लोग अपने program में कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए हम लोग सिंपली सा जैसे हम लोग वेरिएबल बनाते हैं उसी तरीके से हम लोग कोई सा भी डेटा टाइप का Array बनाएंगे। यहाँ पर मैंने इंटीजर डेटा टाइप का एक Array बनाया है, मैंने इंट लिखा है, उसके बाद फिर एलईडी नाम का एक एलईडी इसका आइडेंटिफायर दे दिया है, उसके बाद फिर ओपन स्क्वायर ब्रैकेट और क्लोज स्क्वायर ब्रैकेट का यूज़ किया, उसके बाद असाइनमेंट ऑपरेटर का यूज़ करके अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि कर्ली ब्रैकेट के अंदर मैंने वैल्यू को स्टोर किया है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 12 3 4 5 6 7 8 9 10 11, यहाँ पर मैंने 10 वैल्यू को स्टोर कर दिया इस Array के अंदर। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि इस Array को बनाने का प्रोटोकॉल कुछ इस टाइप का होता है। तो गाइस अब बात करते हैं कि आज की वीडियो में मैं आप लोगों को इस Array का यूज़ कहाँ पर दिखाने वाला हूँ, यानी कि कौन सा मैं program बनाने वाला हूँ जिसमें मैं इस Array को यूज़ करके आप लोगों को दिखाऊंगा कि Array कैसे काम करता है।
तो गाइस इस कोड को समझाने के लिए मैंने यहाँ पर बहुत सारे एलईडी को कनेक्ट किया है। यहाँ पर मैंने 10 एलईडी को कनेक्ट किया है और इस Array के यूज़ से हम लोग इस एलईडी से हम लोग कुछ भी करवा सकते हैं। तो गाइस चलिए मैं आप लोगों को कोड समझाता हूँ।
और दिखाता हूँ कि एरे की हेल्प से हम लोग इस एलईडी से क्या-क्या करवा सकते हैं।
अब गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने एक एरे बना लिया है। आप लोगों में से लगभग सभी लोगों को समझ में आ गया होगा कि एरे कैसे काम करता है। इसको हम लोग और अच्छे से समझने के लिए इस प्रोग्राम को समझते हैं। तो गाइस अभी आप लोगों ने देखा कि मैंने Arduino के पिन नंबर 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 और 11 पिन नंबर पे एलईडी को मैंने कनेक्ट किया है। तो वहाँ तो मैंने कनेक्ट कर दिया एलईडी को। अब यहाँ पर मैंने एरे को बना लिया है। अब इस एरे को यूज़ करके हम लोग एलईडी को असाइन करेंगे। अब गाइस जैसा कि आप लोग जान चुके हैं कि यहाँ पर मैंने सिर्फ एक एरे बनाया है। मैं प्रोग्राम को कैसे समझाऊंगा कि ये जो एरे में मैंने वैल्यू को स्टोर किया है ये मेरे Arduino के पिन नंबर्स हैं। तो गाइस मैंने प्रोग्राम को समझाने के लिए वॉइड सेटअप वाले फंक्शन के अंदर मैंने फॉर लूप का यूज़ किया है। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फॉर इंट आई बराबर zero, I is less than ten, I plus plus. यहाँ पर मैं क्या कह रहा हूँ प्रोग्राम में, आप लोग एक बात और ध्यान रखना कि एरे में ये जो सारे वैल्यूज़ हैं इसको हम लोग एलिमेंट कहते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि 12, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ये सारे एलिमेंट हैं। इनका कोई ना कोई पोजीशन है। जैसे कि 12 का पोजीशन 0 है, 3 का पोजीशन 1 है, 4 का पोजीशन 2 है। तो गाइज यहाँ पर मैंने यूज़ किया है I equal to zero. मैंने यहाँ पर सिर्फ एक फॉर लूप बनाया है। अभी मैंने यहाँ पर कुछ भी नहीं किया, सिर्फ एक फॉर लूप बनाया है जो कि नंबर को काउंट करेगा 0 से लेकर 9 तक। मैंने यहाँ पर 9 क्यों बोला, क्योंकि मैंने यहाँ पर लिखा है आई का वैल्यू जो है 10 से छोटा होगा। अब इस फॉर लूप का यूज़ करके मैं अपने प्रोग्राम को समझाऊंगा कि ये जो एरे में एलिमेंट है, ये एलिमेंट जो है Arduino में पिन नंबर्स हैं जिनको मुझे आउटपुट करना है। अब गाइस यहाँ पर मैंने पिन मोड फंक्शन का यूज़ किया। पिन मोड फंक्शन के अंदर मैंने पैरेंथेसिस के अंदर लिखा है एल ई डी I. यहाँ पर एल ई डी I का मतलब क्या हुआ गाइस कि अभी हम लोग इसको समझेंगे। L E D I comma output. यहाँ पर मैं प्रोग्राम को क्या कह रहा हूँ, अभी यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि फॉर लूप जैसे ही स्टार्ट होगा तो आई का वैल्यू ज़ीरो होगा। अब यहाँ से जैसे ही आई का वैल्यू ज़ीरो होगा हम लोगों का प्रोग्राम जो है इस कर्ली ब्रैकेट के अंदर आ जाएगा। पिन मोड, अब एल ई डी I यानी कि आई का वैल्यू अभी ज़ीरो था तो यहाँ पर एरे जो हम लोगों ने बनाया था एल ई डी नाम का, उसमें आई प्लेस है, ज़ीरो प्लेस पर कौन सा वैल्यू है, 12 है। अब गाइस यहाँ पर ये फंक्शन क्या करेगा कि ये जो आई का वैल्यू है यानी कि 12 जो है, 12 का मोड जो है आउटपुट कर देगा। इसी तरीके से फिर हम लोगों का प्रोग्राम जो है फॉर लूप के अंदर आएगा, आई का वैल्यू को इंक्रीमेंट करेगा। अब जो है आई का वैल्यू 1 हो गया। अब यहाँ पर गाइस 1 प्लेस पे एलिमेंट कौन सा है, 3 है, तो 3 को आउटपुट कर देगा। इसी तरीके से हम लोगों का प्रोग्राम जो है 12 से लेकर 11 तक यानी कि सबको यहाँ पर आउटपुट कर देगा, इसका मोड आउटपुट कर देगा। यहाँ पर गाइस आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि मैंने यहाँ पर प्रोग्राम में क्या किया है। अब गाइस नेक्स्ट हम लोग चलते हैं वाइड लूप वाले फंक्शन के अंदर। अभी मैंने यहाँ पर एलईडी को कनेक्ट कर दिया है। अब इस एलईडी से मैं कुछ भी करवा सकता हूँ, कुछ पैटर्न में मैं एलईडी को ग्लो करवा सकता हूँ, इसको ब्लिंक करवा सकता हूँ और भी बहुत सारे काम करवा सकता हूँ। तो गाइज यहाँ पर मैंने एक सिंपली सा प्रोग्राम लिखा है जो कि एलईडी को वन बाय वन ऑन करेगा, यानी कि लेफ्ट से राइट या फिर राइट से लेफ्ट एलईडी को वन बाय वन ऑन करता चला जाएगा। ये प्रोग्राम हम लोगों ने यहाँ पर लिखा है। अब इसको चलिए हम लोग समझते हैं। यहाँ पर मैंने फिर से फॉर लूप का यूज़ किया है, for int I equal to zero, I is less than ten, I plus plus.
अब फिर से हम लोगों का program जो कर्ली ब्रैकेट के अंदर आएगा। अब यहाँ पर फंक्शन जो है उसको मैंने चेंज कर दिया है। यहाँ पर मैंने लिखा है डिजिटल राइट। अब डिजिटल राइट फंक्शन का यूज़ करके मैंने program को समझाया है कि मैंने जो भी एलईडी को कनेक्ट किया है
तो आउटपुट में मुझे कुछ वैल्यू को देना है।
तो यहाँ पर मैंने यूज़ किया है digital write LED I high. अब यहाँ पर हम लोगों का program क्या करेगा कि आई का वैल्यू सबसे पहले ज़ीरो था, आई का वैल्यू ज़ीरो लेगा, उसके बाद फिर ज़ीरो प्लेस पे कौन सा है, नंबर ट्वेल्व है, यानी कि पिन नंबर ट्वेल्व का जो वैल्यू है उसको हाई कर देगा। उसके बाद फिर से हम लोगों का program जो है आई का वैल्यू को इंक्रीमेंट करेगा, यानी कि वन कर देगा। अब वन प्लेस पे कौन सा है, पिन नंबर थ्री है, पिन नंबर थ्री का वैल्यू हाई कर देगा। उसके बाद फिर पिन नंबर फोर का वैल्यू हाई करेगा, उसके बाद पिन नंबर फाइव का वैल्यू हाई करेगा। इसी तरह से हम लोगों का program जो है बारह से लेकर ग्यारह तक वन बाई वन जो है एलईडी का वैल्यू को हाई करता चला जाएगा और हम लोगों को दिखेगा कि हम लोगों का जो एलईडी है वन बाई वन ऑन हो रहा है। अब गाइज इसको हम लोग चलिए रन करके देखते हैं कि हम लोगों का program सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है।
गाइज चलिए सबसे पहले हम लोग अपने बोर्ड को अपने फ़ोन से कनेक्ट कर देते हैं। अब गाइज यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों का जो program है वो सक्सेसफुली रन हो रहा है।
अब गाइज आप लोगों में से बहुत सारे लोगों के माइंड में एक क्वेश्चन ज़रूर आया होगा कि क्या हम लोग इस Array के एलिमेंट में से किसी एक एलिमेंट को लेकर उस पर काम कर सकते हैं। तो गाइज आंसर है जी हाँ, आप लोग कर सकते हैं। इसको हम लोग दूसरे एग्जाम्पल से समझेंगे। दूसरा वाला एग्जाम्पल क्या आएगा इसकी, इस Array वाले एलिमेंट से मैं किसी एक पिन को सिलेक्ट करूंगा, यानी कि किसी एक एलिमेंट को सिलेक्ट करके उसको मैं ब्लिंक करवाऊंगा। अब एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि ये जो Array है इसका कोई सा भी एलिमेंट, मान लीजिए कि एलिमेंट नंबर फाइव, हम लोग सबसे पहले यहाँ पर इसका प्लेस देखेंगे। ये ज़ीरो प्लेस पर ट्वेल्व हो गया, वन प्लेस पे थ्री हो गया, टू प्लेस पे फोर हो गया और थ्री प्लेस पे हम लोगों का जो वैल्यू है फाइव हो गया। तो हम लोग इसको याद रखेंगे कि हम लोग पिन नंबर फाइव को ब्लिंक कराएंगे। पिन नंबर फाइव जो है यानी कि एलिमेंट फाइव प्लेस पे है, तो इसको हम लोग थ्री प्लेस याद रखेंगे। अब हम लोग अपने program के अंदर आएंगे। अब हम लोग लिखेंगे डिजिटल राइट। हम लोगों ने लिखा डिजिटल राइट, पैरेंथेसिस देंगे हम लोग। उसके बाद इसके अंदर लिखेंगे हम लोगों को पिन नंबर फाइव को ब्लिंक कराना है, यानी कि पिन नंबर फाइव प्लेस थ्री पे है। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे एलईडी, उसके बाद फिर हम लोग स्क्वायर ब्रैकेट देंगे। अब यहाँ पर हम लोगों को जिस भी एलिमेंट को ब्लिंक कराना है उसका प्लेस हम लोग देंगे, यानी कि एलिमेंट फाइव जो है इसका प्लेस है थ्री, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे थ्री, उसके बाद इसको क्लोज करेंगे। अब यहाँ पर कॉमा देंगे हम लोग, उसके बाद हम लोग लिखेंगे हाई, इसको सेमी कॉलन से हम लोग टर्मिनेट करेंगे। अब यहाँ पर हम लोग program को डिले पर लगाएंगे, डिले वन थाउजेंड, यानी कि एक सेकेंड के लिए हम लोगों का program डिले पर जाएगा। इसी तरीके से हम लोग इसको हाई और फिर लो करेंगे। तो इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। अब गाइस यहाँ से मैंने इसको लो कर दिया है। अब इस program को हम लोग चलिए अपलोड करके देखते हैं और रन करके देखते हैं कि हम लोगों का program जो है सही से काम कर रहा है कि नहीं।
गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों ने अपने program में जिस एलईडी को सिलेक्ट किया था वही एलईडी ब्लिंक हो रहा है। इसी तरीके से हम लोग इस 10 एलईडी में से किसी भी इंडिविजुअल एलईडी को ग्लो करा सकते हैं।
गाइस उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को आज की वीडियो में Array का यूज़ समझ में आ गया होगा। गाइस अगर इस Video से रिलेटेड आप लोगों को कोई सा भी डाउट रह गया हो तो आप लोग मुझसे कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं। गाइस अगर Video पसंद आए तो इसे लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट Video में। Good bye.